वे लोग अपना पाठ याद कर रहे थे। इस सेंटेंस की इंग्लिश जानेंगे आज के इस वीडियो में। तो चलिए इस सेंटेंस की इंग्लिश जानते हैं। दोस्तों, इस सेंटेंस की इंग्लिश है they were learning their lesson. They were learning their lesson. तो चलिए जानते हैं कि ये किस नियम पर इंग्लिश में ट्रांसलेट हुआ है। दोस्तों, जब हिंदी सेंटेंस के अंत में क्रिया के साथ रहे थे आता है तो ऐसे सेंटेंस pastcontinuoustense के नियम से इंग्लिश में ट्रांसलेट होता है। तो ये सेंटेंस है अफर्मेटिव। तो पास्ट कंटिन्यूअस के अफर्मेटिव को इंग्लिश में ट्रांसलेट करने का स्ट्रक्चर है, पहले सब्जेक्ट लिखेंगे, वे लोग के इंग्लिश दे, उसके बाद वाज या वर में से कोई एक हेल्पिंग वर्ब लिखते हैं तो दे के साथ वर लगता है। उसके बाद हम वर्ब के साथ आईएनजी लगाएंगे, वर्ब याद कर रहे थे। तो कुछ सीखने के लिए याद करना कि इंग्लिश लर्न होता है, तो लर्न के साथ आईएनजी लगाएंगे तो ये हो जाएगा लर्निंग। उसके बाद हम लिखेंगे ऑब्जेक्ट या जो भी एक्स्ट्रा वर्ड होते हैं उसको लिखना होता है। इसमें है अपना पार्ट। तो देखिए, जब सब्जेक्ट वे लोग होता है तो वे लोग के लिए अपना के मीनिंग देयर, पार्ट यानी lesson. They were learning their lesson.